हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी खुश होंगे और लगातार अपनी संगीत की जर्नी को आगे बढ़ा रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि पता है आप सभी को, इस चैनल पे इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड वीडियोज आती रहती हैं। तो आज हम लोग बात करेंगे कि अपना जो कीबोर्ड होता है उसकी साफ़ सफाई हम लोग बाहर से तो कर लेते हैं लेकिन अंदर से नहीं कर पाते, क्योंकि बहुत से लोगों को डर होता है कि खोलने पे मेरा कीबोर्ड ख़राब हो सकता है या कुछ उसका सेटिंग हिल डुल सकता है। लेकिन इस वीडियो के अंतर्गत मैं आपको एक कीबोर्ड है मेरे पास, उसको मैं आपको ओपनली खोल के दिखाऊंगा पूरा क्या क्या उसमें सिस्टम होता है, कैसे हम लोग उसकी साफ़ सफाई कर सकते हैं। और साथ ही उसमें जो मेड इन इन चाइना या मेड इन इन जो जापान या कोई भी जो जिस भी ब्रांड के द्वारा जो बनाया हुआ होता है वो कीबोर्ड, उसका भी मैं आपको मदरबोर्ड पे कहाँ पे लिखा होता है, कहाँ पे क्या जानकारी होती है, वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हूँ करते हैं। देखिए ये मेरे पास कीबोर्ड है रोलैंड जूनो डी, तो इसकी हम लोग अंदर से इसको खोल के ये जो सारी की है उनको भी मैं आपको पर्टिकुलर इनकी सफाई कैसे की जाती है वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए, अगर असुविधा थोड़ी बहुत हो सकती है क्योंकि मेरे पास ऐसा कुछ स्टैंड वगैरह नहीं है जिस पे मैं फिक्स करके इसको ओपन कर सकूं, तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको दिखा पाऊँ पूरा, लेकिन मैं खुद ही एक हाथ से कैमरा पकड़ूंगा और एक हाथ से इसको खोलूंगा, तो माफ़ी चाहूँगा अगर आपको थोड़ा बहुत दिखने में असुविधा हो। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा होगा ये कीबोर्ड, और जैसा कि हम लोग जानते हैं ये पीछे की साइड से खुलता है। यहाँ पे जो आप स्क्रू वगैरह जो देख रहे हैं, यहाँ पे चारों तरफ स्क्रू है। सबसे पहले आपको इन इन सबको ही खोलना होता है। और एक चीज़ याद रखिए, अगर आप खोलते हैं तो यहाँ पे जो हम लोग पिन वगैरह जो लगाते हैं, इनपुट की, आउटपुट की या पावर की जो भी, वो सारी पिन आप हटा दीजिए और सावधानी से एक एक करके इन सभी स्क्रूज को आप खोल सकते हैं। और देखिए खोलने के बाद में आपको इसको, ये जो पैनल है इसको एकदम से हिलाना नहीं है या फिर जोर से बाहर की तरफ नहीं खींचना है। तो चलिए, जैसे कि आपको दिखता जाएगा कैमरे में, और मैं धीरे धीरे एक एक करके इनको खोलता हूँ। आप कोशिश ये करिए कि आप इसको ऐसे इस इस साइड रख लें और ताकि आपको दिख भी जाएगा और यहाँ से खोलने में आसानी रहेगी। आपको सबसे पहले ये बाहर के नट खोलने हैं, उसके बाद में ये बीच के खोलने हैं। तो चलिए मैं खोलता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ अंदर से क्या सिचुएशन है।
ज़्यादा टाइट नहीं होते, देखिए ऐसे करके आप ये स्क्रू बाहर की ओर निकाल सकते हैं। तो धीरे धीरे करके एक एक स्क्रू को निकाल लीजिए। तो फाइनली दोस्तों देख सकते हैं आप, कीबोर्ड को मैंने खोल दिया है पूरा। और खोल के मेरे ये वाली की में थोड़ा सा कचरा आ गया था, मतलब ये दबने के बाद में थोड़ी नीचे की साइड रह जाती थी, तो इसको मैंने ठीक भी किया है। वीडियो पहले इसलिए नहीं बनाया क्योंकि मैं भी पहली बार कीबोर्ड खोल रहा हूँ, इसलिए घबरा रहा था। देख लीजिए कीबोर्ड अंदर से कुछ ऐसा दिखता है आपको, इस प्रकार कीबोर्ड होता है अपना। और शायद इन ये जो सारी चीज़ें हैं ग्रीन ग्रीन से प्लेट बोल रहे हैं, इनको ही शायद मेरे हिसाब से मिला के मदरबोर्ड बोलते होंगे, या इन्हीं में से कोई एक पार्ट होता होगा जिसको मदरबोर्ड बोलते हैं। लेकिन देखिए मैं आपको जो दिखाना चाह रहा हूँ वो चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको। Made in in China, made in in Japan कहाँ लिखा होता है, यहाँ पे आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए मेड इन इन चाइना लिखा हुआ है, ठीक है, रोलैंड मेड इन इन चाइना। और एक दो जगह और देखा था मैंने, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। एक जगह ये देखिए मेड इन इन चाइना ये लिखा हुआ। तो अंदर से आप जब भी कीबोर्ड लें, नया या पुराना, आपको जो भी देखना है आप अंदर की साइड देखिए। और <clears throat> कीज़ को ठीक करने का तरीका भी मैंने बता दिया है। ये पैनल जो है यहाँ पे जुड़ा हुआ होता है और ये पैनल उस साइड जुड़ा होता है। आप इन दोनों को खोल लीजिए और की को आराम से हिसाब हिसाब से इनके नीचे देखिए एक स्प्रिंग आती है जो, आप इस स्प्रिंग को यहाँ से और यहाँ से खोलेंगे तो ये जो की है ये वाली ये निकल जाएगी। आ, मैंने दो की को बाहर निकाला हुआ भी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। हाँ, वीडियो पहले इसलिए नहीं बनाया मैंने क्योंकि मुझे भी फर्स्ट टाइम खोला तो डर लग रहा था। देखिए की के नीचे कुछ ऐसा होता है, रबड़ बैंड जो होता है ये वाला, शायद इन्हीं को दबाने पे आवाज़ आती है, इन्हीं को दबाने पे आवाज़ आती है। और यहाँ से की जो है अटैच होती है ये वाली। बाकी ये सिस्टम है, आप देख लीजिए कीबोर्ड का खुला हुआ, अंदर से कुछ इस तरीके का दिखाई पड़ता है ये कीबोर्ड। आ, मैंने भी किसी कीबोर्ड को पहली बार खोला है और खोल के साफ सफाई कर लीजिए आप, इतना कोई इश्यू नहीं है। और बस खाली ये वाला जो आप ये वाला ढक्कन जो पीछे का है इसको अलग करते हैं तो देखिए अगर आपका बैटरी का तार जुड़ा हुआ है तो ये यहाँ से जुड़ा होगा, अदरवाइज ये पूरा का पूरा अलग भी हो जाता है ये सिस्टम। और आप अपने कीबोर्ड को खोल के आराम से साफ कर सकते हैं।
तो चलिए दोस्तों, अभी मैं की को नहीं खोलूँगा और, क्योंकि मैंने जिसकी में प्रॉब्लम थी उसको ठीक कर लिया है। बाकी मैं भी नहीं चाहता कि दूसरे का कीबोर्ड है कोई रिस्क हो जाए। उसने मेरे को खाली ये की ठीक करने के लिए दी थी, तो ये वाली की मैंने ठीक कर दी है उनकी, बिल्कुल एकदम ओके हो गई ये वाली की, अब कोई इश्यू नहीं है। तो चलिए दोस्तों, अभी मैं इसको थोड़ा पैक करता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। मैं पैक करते टाइम आपको नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि एक हाथ से मैं खुद ही कैमरा पकड़ रहा हूँ, दूसरे हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए मैं आपको धीरे धीरे जैसे जैसे होता है मैं आपको दिखाता जाऊँगा। तो दोस्तों एक चीज़ देखिए आप, मेरे हाथ में ये जो रबड़ देख रहे हैं, ये वैसे तो नॉर्मल सा रबड़ है लेकिन बड़े काम की चीज़ है। जब भी मान लीजिए आपकी ये वाली कीज़ जो है अटकने लग जाती है, तो इसका मतलब समझ लीजिए कि या तो नीचे कोई कचरा वचरा आ गया, कुछ फंस गया है, या फिर ये जो है कि ये टूट गई है, आपकी जो रबड़ है ये टूट गया है। देखिए इसका रबड़ टूट गया था जो मैंने यहाँ से निकाल के इस वाले में डाल दिया। अब ये बिल्कुल ओके है। नाइन नंबर की की थी, मतलब दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये वाली की थी जो मिस्टेक कर रही थी। अभी ये एकदम बिल्कुल ओके है क्योंकि मैंने इसका रबड़ यहाँ से निकाल के यहाँ चेंज कर दिया है। तो जब भी आपकी की अटके तो बेझिझक आप मिस्त्री के पास दिखाएं तो भी ठीक है, घर पे अपना ठीक कर सकते हैं मेरी तरह। ये रबड़ जो है आप अदरवाइज़ किसी भी का भी निकाल के आप चेंज कर सकते हैं। तो चलिए अभी मैं इतना ही दिखाता हूँ, फिर आगे आपको जैसे जैसे वीडियो बढ़ता है मैं आपको दिखाता जाता हूँ। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि देखिए मैंने बताया था ये वाला पैनल यहाँ से खुलेगा, की वाला पैनल, और एक नट एक स्क्रू जो है इसका यहाँ पे होता है। अब इसको मैं बंद कर रहा हूँ, तो चलिए आपको बंद करते टाइम पे दिखा देता हूँ, क्योंकि अभी मेरे को भी थोड़ा डर नहीं लग रहा है, क्योंकि पहले मुझे डर लग रहा था कि शायद मेरे से कुछ और ख़राब ना हो जाए। तो बस यही छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हमें मतलब डरा देती हैं, सोचते हैं कि हमारा कीबोर्ड है पता नहीं कितनी बड़ी मिस्टेक होगी इसमें। तो यही है कि अगर आप इसको घर पे खोलते हैं तो थोड़ा सा सावधानी से खोल लीजिए, कोई इतना दिक्कत नहीं है। और आराम से एक चीज़ पहले देख लीजिए कि कौन चीज़ कहाँ पे थी, वो आप उसका एक बार वीडियो बना सकते हैं कौन चीज़ कैसे थी। फिर उसको जब आराम से खोलेंगे तो वापस पहले की तरह उसको लगा दीजिए। चलिए अभी मैं आपको इसको बंद करके दिखाता हूँ।
देख लीजिए मैंने इसको यहाँ से पूरा पैक कर दिया है।
और देख सकते हैं एक बार आप कीबोर्ड को अंदर से देखना चाहें तो आ, मैंने भी कीबोर्ड को पहली बार ही देखा है अंदर से। तो अच्छा कुछ सिस्टम होता है इसके अंदर, ज़्यादा कुछ झमेला होता नहीं है। और कीबोर्ड को जब भी आप लें किसी से भी नया या पुराना, तो अंदर से खोल के ज़रूर देखें, क्योंकि आपको देखने पे ही सारी चीज़ें पता लगेंगी कि अंदर से कंडीशन कैसी है, कहीं पे यहाँ टाँका वाँका तो नहीं लगा हुआ है इन प्लॉटों पे। तो देखिए अभी तो ये कीबोर्ड मेरे को बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में लग रहा है, एकदम बढ़िया कंडीशन में। ऐसा कीबोर्ड हो तो ठीक ठाक है, चलेगा, क्योंकि ये बहुत पुराने मॉडल हैं और बहुत पहले ही बंद हो चुके हैं रोलैंड के, तो इनकी कंडीशन कुछ ऐसी मिलती है आपको। चलिए अब इसको पूरा पैक करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कीबोर्ड।